मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ आज की रीडिंग में। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपनों के साथ सुरक्षित होंगे। आज की रीडिंग में कैंडल वैक्स रीडिंग मैं करूँगी। मैं आपको बताऊँगी कि आपके पर्सन इस समय क्या महसूस कर रहे हैं, उनकी करंट एनर्जी क्या बोलती है, आप जिस चीज़ का आंसर ढूंढ रहे हो, मैं कोशिश करूँगी आपको उस सवाल का आंसर ज़रूर मिले। खाली हाथ आप ना जाओ, एटलीस्ट आपको मैं क्लैरिटी देकर ही भेजूं। चलिए शुरू करते हैं आज की रीडिंग। एंजल्स को शुक्रिया अदा करके, एंजल्स का नाम लेके। Thank you angels comment section में लिख दीजिए थैंक यू एंजल्स। रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले ही ऐसा लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा पछता रहे हो, ठीक है? अपने पास्ट को लेके आप बहुत ज़्यादा पछता रहे हो। आपके पर्सन की एनर्जी से पहले आपकी एनर्जी आ रही है और ऐसा लग रहा है कि आप खुद में ही ना बहुत ज़्यादा गलतियाँ ढूंढ रहे हो। ऐसा लगा है कि आपने ना खुद को बहुत ज़्यादा संभाल के रखा है। यू आर काइंड ऑफ, आप बहुत ही ना तौर तरीके से चलने वाले इंसान हो। आपको अपनी लाइफ में कुछ भी बहुत ज़्यादा मैसी पसंद नहीं है कि ठीक है जैसा चल रहा है चलने दो, ऐसा नहीं। क्योंकि आपको भी पता है जब जब आपने चीज़ें ऐसे की है ना, आपका काम नहीं चला है कभी भी। आपको हमेशा चीज़ों को सिस्टमेटिकली करना बहुत ज़्यादा पसंद है। आपको ये पसंद है कि चीज़ें तरीके से हो, तौर तरीके से हो, ऐसी कोई भी चीज़ें ना हो जो बाद में आपको पछताना पड़े। इट फील्स लाइक आप एक बहुत ही बैलेंस्ड पर्सन हो, पर यहाँ पे एक बैलेंस्ड पर्सन भी माथा पकड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये आपकी एनर्जी मैं रीड कर पा रही हूँ, जहाँ मैं देख रही हूँ आपने ना खुद को ना बहुत रोका है, खुद बहुत टोका है। ऐसा लगता है कि आप बहुत, आपने ना जम के कोशिश की है खुद को रोकने की कि आप अपने पर्सन से बात ना करो, आप अपने पर्सन की बातों में ना आओ। लेकिन इस पर्सन का मैं चार्म कहूँगी, इस पर्सन की एनर्जी कहूँगी, जो आप इनकी बातों में आते चले गए। और टू बी ऑनेस्ट आपको कभी नहीं लगा कि इस पर्सन के साथ आपका फॉरएवर का रिश्ता नहीं है। इनफैक्ट कोई भी जो इनसे मिलता है, मैं देख रही हूँ एनर्जीज इनकी ऐसी है, कोई भी आसानी से बोल देगा कि with them it is forever. आप सोच भी नहीं सकते कि इस पर्सन के साथ आपका फॉरएवर नहीं हुआ है। तो ऐसा ये विश्वास दिलाते हैं क्योंकि आपके पर्सन ने आपका भरोसा जीता है, इस वजह से ही आप इस पर्सन के साथ ना आगे बढ़े हो। पर अभी आप अपने आप को क्यों कोस रहे हो, मैं ज़रा देख लेती हूँ, एंजल से पूछ रही हूँ। अपने आप को आप इसलिए कोस रहे हो क्योंकि आपकी नज़र में आपने गलती की है।
आपकी नज़र में ये नज़र आ रहा है कि जो भी अभी तक हुआ ना वो सिर्फ़ और सिर्फ आपकी वजह से है। अगर आपने अपने आप को थोड़ा और स्ट्रिक्टली रोक लिया होता तो आप आज इस हालत में नहीं होते। बहुत सारी एनर्जी आ गई, Aquarius, Gemini, Taurus, Virgo, Capricorn की भी एनर्जी यहाँ पे दिखाई दे रही है। वैसे तो ये कलेक्टिव रीडिंग है, दूसरी ओर मुझे लग रहा है कि इस साल के ख़त्म होने से पहले मुझे लगता है ना दिसंबर आपके लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल मंथ है, क्योंकि जहाँ आप पहले एक आध बार अपने पर्सन को मैसेज या कॉल कर चुके हो, मुझे ऐसा लगता है आप अपनी तरफ से एफर्ट कर चुके हो। आप भले ही नो कॉन्टैक्ट में हो, पर आपके पर्सन या तो आप अपने पर्सन के लिए एफर्ट्स कर चुके हो। शायद आपने रीच आउट भी किया है। कितने लोगों ने रीच आउट किया है अपनी तरफ से बिना शर्म किए, बिना रिग्रेट किए? मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। बोलिए, आपने रीच आउट किया है अपने पर्सन को तो मुझे बता दीजिए, सच मुझसे मत छुपाइए, मुझसे सच नहीं छुपा सकते, बताइए। तो ऐसा लग रहा है कि रीच आउट करने के बाद आपको इस पर्सन की तरफ से कोई भी एक्शन नहीं दिखाई दिया है, आपको और ज़्यादा इग्नोर्ड फील हुआ है। तो आप ना जैसे मतलब before this year ends you are at peace, आपके मन में एक अजीब सी शांति दिखाई दे रही है कि सब कुछ करके देख लिया, एड़ी चोटी का जोर लगा के देख लिया, जो चीज़ें नहीं भी करनी थी वो भी करके देख ली, पर ना जो भी हो रहा है वो अच्छा ही हो रहा है। ध्यान से देखने के बाद यहाँ पता चल रहा है कि ना थोड़ी-थोड़ी देर में ना आपके पर्सन आपको एक टेलीपैथिक मैसेज भेज रहे हैं, क्योंकि ऐसा लगता है कि आप अपने आप को कोस रहे हो, पर आपके पर्सन ये बोल रहे हैं कि जो भी आपने अभी तक किया वो उसको बहुत अप्रिशिएट करते हैं। जो भी आपने अपने पर्सन के लिए किया, चाहे उस रिश्ते के लिए किया, चाहे अपने पर्सन को जितने भी मौके दिए, क्योंकि आपके मन में अभी मैं साफ देख पा रही हूँ इस बात का रिग्रेट है कि जो जो आपने किया ना उसका फल आपको मिला नहीं। क्या मिला मुझे इतने लॉयल रह के, क्या मिला मुझे इस चीज़ पे काम करके, आज भी हम नो कॉन्टैक्ट में हैं। तो मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे आज बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने नो कॉन्टैक्ट को खुद ही बढ़ावा दिया है। यानी कि जब जब आपका बनना भी था ना कि हाँ कि आपको करना चाहिए कॉल या मैसेज, तब तब आपने उस चीज़ को इग्नोर किया है इस उम्मीद में कि आपके पर्सन आपके पास वापस आएंगे, वो कॉल या मैसेज ज़रूर करेंगे, वो आपको बोलेंगे ज़रूर, वो आपसे कुछ भी नहीं छुपाएंगे। सो you know कहीं ना कहीं आप अपने पर्सन की वीकनेस भी जानते हो, तो ये देखते हुए आपने अपने पर्सन पर ऐसा ही वार किया है। अब ध्यान से देख के मैं बताऊं अगर आपको, तो यहाँ पे नज़र आ रही है बहुत सारी कमियां, ठीक है, यहाँ पर नज़र आ रही है बहुत सारी ऐसी चीज़ें मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन हैं वो हो ना हो, हो ना हो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा पॉजेसिव हो रहे हैं आपको लेके। आपको ये बता नहीं रही हैं, पर दिन रात ये सोच रहे हैं कि आप इस समय क्या कर रहे होगे, न जाने आप किस हालत में होगे। आपके पर्सन का सबसे बड़ा डर यह है कि आप उनके बिना अगर चलना शुरू कर चुके हो तो आप पीछे मुड़कर कभी नहीं देखोगे, because your person knows you, because your person knows you कि आप इतने ज़्यादा ऐसे हो ना, खुदगर्ज इंसान हो कि एक बार आप निकल गए ना अपने रास्ते पे तो कितनी भी आपको कठिनाइयाँ आए, आप एक बार उनको कांटेक्ट नहीं कर रहे हो, आप इतने दिन से उनके बिना रह सकते हो, यानी कि आगे भी आप इनके बिना रह सकते हो। तो full of pain, full of energy, मतलब ये अपनी ही लव लाइफ को अपने सामने बिखरता देख बहुत ज़्यादा दुखी हैं। ऐसा लगता है कि मेरे सामने एक छवि बन रही है कि ये पर्सन बार बार कान पकड़ रहे हो, ये बार बार बस आपको ही देख रहे हो, आप उनका इंतज़ार कर रहे हो ना, ये सिर्फ और सिर्फ आपको ही देख रहे हैं। ये आपको देख रहे हैं कि किस प्रकार आपके अंदर इतनी हिम्मत आ गई है, किस प्रकार आप अकेले खड़े हो गए। उसका मतलब ये है कि आपने चोट भी इतनी गहरी खाई है, ठीक है, कि आपने अब किसी को भी बताना ज़रूरी नहीं समझा। पहले आप हर चीज़ शेयर किया करते थे, पर आपकी नज़र में अब यह है कि बस हो गया, बस हो गया जो हो गया, अब उसके बाद मुझे ना किसी से कोई परवाह, ना किसी से कुछ बोलना, बस अब हो गया जो हो गया। तो ऐसा लग रहा है कि आप और आपके पर्सन बहुत ही ज़्यादा मतलब एक दूसरे को चाहते हो, एक दूसरे से अटैच होना चाहते हो, पर यहाँ पे गलती ये हो रही है कि दोनों ही एक दूसरे से बात करने के लिए राज़ी नहीं हो। आपके मन में ये है कि अभी उनके बिना बहुत शांति है, पर जैसे ही वो आपके करीब आते हैं, हो सकता है कि आपकी चीज़ें या आपकी ज़िंदगी में दोबारा से अशांति आ जाए। मतलब ये इट्स लाइक अ लव, जहाँ आप दोनों ही एक दूसरे को बचा रहे हो, अपने आप को हर्ट होने से बचा रहे हो, पर दोनों ही मन ही मन में एक दूसरे से उम्मीद लगा के बैठे हो कि ये पहले आएंगे, वो पहले आएंगे। पर ये दोनों की एनर्जी ना आपस में टकराएगी बहुत जल्दी, क्योंकि जिस तरीके से आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी दिखा रहे हो, मुझे लगता है जैसे ही आप मिलोगे एक दूसरे से तब आपके मन में ना एक दूसरे को लेके बहुत कड़वाहट आ जाएगी। एकदम से ये एक ऐसा गुस्सा है जो आपके अंदर मैं देख रही हूँ कि भाई तुम क्यों नहीं आए, अगर मुझे प्रॉब्लम हो रही थी या मुझे तकलीफ़ हो रही थी तो तुम क्यों नहीं आए।
बहुत सारे सवाल है आपके मन में इस पर्सन को लेके, जिसका जवाब आप चाहते हो, जिसका जवाब इस पर्सन से चाह रहे हो। और धीरे धीरे आपके पर्सन की एनर्जी मुझे ये बोल रही है कि कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, ये पर्सन आपसे दूर नहीं रहना चाहते। ये पर्सन नहीं इस बात से खुश नहीं है कि आपने ये रिश्ता एंड कर दिया है, इस बात से खुश नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। ऑल साइंस यहाँ पे प्रेजेंट है। दूसरी चीज़ ये कि अगर आपको हाल फिलहाल में कोई शादी से इनविटेशन आया है, so you should go, because this year आपको चीज़ों को मना नहीं हाँ करना है, आपको अपने कंफर्ट जोन से निकलना है। दैट्स व्हाट आपकी रिलेशनशिप में भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हो कि go out of your comfort zone. Even if you feel कि अगर आपकी गट फीलिंग्स कहती है कि जाके अपने पर्सन से बात करो, तब जब वो रेडी हो। ये नहीं कि आप देख रहे हो कि वो सोशल मीडिया पे बहुत नेगेटिविटी फैला रहे हैं, फिर भी जा के आप उनके चिपक रहे हो या फिर उनसे बात कर रहे हो, तो ऐसे नहीं होगा। If you think they are ready, अगर वो पॉजिटिविटी रेडिएट कर रहे हैं तो डेफिनेटली जाने में कोई हर्ज नहीं है, ठीक है। अगली रीडिंग में इसको मैं बहुत डिटेल में बताऊंगी, तो रीडिंग पे बने रहिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट रीडिंग में लेके प्रभु का नाम, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रीडिंग का लिंक है, देख के ज़रूर जाना। God bless you, love you all. आपके फीडबैक का मैं इंतज़ार करूँगी। Bye bye.